सो, अभी हम लोग जैसे गेम को ओपन कर रहे हैं तो यहाँ पे free fire वाले टू स्टेप वेरिफिकेशन पूछ रहे हैं कि आप अठारह से प्लस हो या फिर अठारह से कम हो एज में, ठीक है ना। तो इसको कैसे सेलेक्ट करने, और देखो आप गलत सेलेक्ट करते हो तो आपका अकाउंट भी बैन हो सकता है। ये इन्होंने लिख रखा है कि अगर आप गलत तरीके से यहाँ पे सेलेक्ट करते हो तो आपका अकाउंट हम लोग बैन भी कर सकते हो और कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसको सही सही सेलेक्ट करना और कैसे सेलेक्ट करना है मैं आपको समझा देता हूँ। मान लो आपका एज अठारह से नीचे और आप अठारह से प्लस भी सेलेक्ट कर देते हो तो ज़्यादा कुछ दिक्कत नहीं है। बट इन्होंने यहाँ पे लिख रखा कि अगर आप अठारह से नीचे हो और आप सेलेक्ट कर देते हो अठारह से ऊपर वाले को तो आपके साथ प्रॉब्लम हो सकता है, अकाउंट भी बैन हो सकता है। तो आपको कैसे सेलेक्ट करना है, आप मान लो बिलो अठारह हो तो यहाँ पे बिलो अठारह सेलेक्ट करते हो तो आपको एक ओ टी पी फिल करना पड़ेगा, अपना पहले मोबाइल नंबर एंटर करना पड़ेगा, जो भी आपका गार्जियन है उनका मोबाइल नंबर, और फिर आप सेंड ओ टी पी करोगे, फिर आपको यहाँ पे ओ टी पी सबमिट करना पड़ेगा, तभी आप यहाँ पे गेम खेल पाओगे। और अगर आप सेलेक्ट कर देते हो अठारह से प्लस तो आपको कोई भी ओ टी पी रिक्वायरमेंट नहीं होगा, आप आराम से गेम डायरेक्ट खेल सकते हो। लेकिन दोनों में यहाँ पे इन्होंने लिमिट लगा दिया। पहले क्या होता था, free fire हम लोग अनलिमिटेड टाइम खेल सकते थे, चौबीस घंटे खेल सकते थे, बट अभी free fire इंडिया जब लॉन्च होगा यहाँ भी अप्लाई हो चुका है, free fire मैक्स में भी अप्लाई हो चुका है ये सेटिंग कि अगर आप बिलो एटीन सेलेक्ट कर लेते हो तो आप तीन घंटे खेल पाओगे पूरे दिन में गेम, उसके बाद आप नहीं खेल सकते। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो माइनर के लिए तीन घंटे का लिमिट रखा गया और मेजर के लिए जो भी बंदे एटीन से प्लस हो उसको मेजर बोलते हैं, तो यार उनके लिए छह घंटे का टाइमिंग रखा गया, यानी कि इसके बाद आपका गेम लॉग आउट हो जाएगा, आप नहीं खेल पाओगे उस आईडी से। दूसरा आईडी से फिर से खेल सकते हो बट उस आईडी से आपका छह घंटे का लिमिट रहेगा मेजर के लिए और तीन घंटे का लिमिट रहेगा माइनर के लिए जो एटीन से नीचे है। अब यहाँ पे देखो अगर मैं बिलो एटीन सेलेक्ट करता हूँ तो इस तरीके से वेरिफिकेशन करने के लिए दिया जाएगा, यानी कि पहले मेरे को मोबाइल नंबर एंटर करना पड़ेगा, इंडिया का कोई भी नंबर हो चलेगा, ठीक है। उसको एंटर करने के बाद send O T P, send O T P करने के बाद आपको सबमिट करना है जो भी ओ टी पी आपके मोबाइल पे आएगा, फिर आपको कंफर्म कर देना है, फिर आप माइनर में आ जाओगे, यानी कि तीन घंटे का आपको लिमिट दिया जाएगा खेलने के लिए।